दुनिया धके लाई शके छे महाविनाश तरफ एक नानो अम्थो तणखो महा युद्ध थी महाविनाश तरफ दुनिया पर तोड़ाता त्रीजा विश्वयुदिना खत्रा वच्चे अमेरिकानी गुप्त चरेजंसियोई दाओ कर्यों छे के त्यमने यूकरेन पर रश्याना हुम्लाना प्लान ने डिकोड करी दितों छे के रश्या नम्तू जोखवा तैयार न थी अमेरिका सतत रश्याने चेतवनी आपी रहुँँछे जेना करणी यूकरेन पर हुम्लो थायो तो आत रिजा विश्वयुदिनी शरू आथ है त्यारे आज मुद्धे जो ये स्पेशल रिपोर्ट महा युद्ध थी महाविनाश यूकरेन पर रश्या अमेरिका आमने सामने रश्याना हुम्लानो प्लान थायो डीको नव रस्ताओ थी हुम्लो करी चके छे रश्या अमेरिका लामबा समयती कही रहू छे के रश्या दुनियाने भले गमेते कहे पन यूकरेन पर हुम्लो जरूर कर छे हवे तो अमेरिकानी गुप्तचर एजंसी ओ ये दावो करी दिथो छे के तैमने रश्याना यूकरेन पर हुम्लाना प्लान ने डीकोड करी दिथो छे यूकरेन विवाद पर अमेरिका रश्यानी दरेक चाल पर नजर राखी रहू छे अने अमेरिकानी गुप्तचर एजंसी ओ अने सेना ना दावा मुझब रश्या यूकरेन पर हुम्लो करवा माटे नव रस्तानों उप्योग करी शके छे आ ते जग्या छे जियांती हुम्लो करी रश्या यूकरेन ने भारे नुकसान पहुंचाडी शके छे अगुप्तचर रिपोर्ट मुझब जो रश्या यूकरेन पर पोताना प्लान मुझब हुम्लो करे छे तो तैनी सेना 48 का लाकनी अंदरज यूकरेन नी राजधानी की उपर कब जो करी शके छे अगर यूएस और नाटो समू के देश डारेक्ट यूध में शामिल नहीं होते तो यूकरेन किसी भी सिती में रूस का मुकावला नहीं कर पाएगा ना तो थल सेना के माध्यम में और ना तो नव सेना के माध्यम से और ना तो जल सेना के माध्यम से अतर अगर यह यूध कन पूर्व यूक्रेन तरफ जतो रस्तो इलेक्ट्रोनिक युद्ध सामगरी तोप घातक सैनिकों थी कारेबाही रस्तो तयार करी चुक्यों छे रस्या बनने रूट थी रस्यानी टैंकों वहानों बै दिवसमां राजधानी सुधी पहुंची शके चे बेलारूस मां बै हाइटेक S-400 एंटी एरक्राफ्ट मिसाइल सिस्टम तैनात गुप्त रिपोर्ट मुझब रस्या हुम लो रात रे कर शे एर स्ट्राइक हलवी बैलेस्टिक मिसाइल बॉमबर थी अटैक करी शके चे रडार सिस्टम सैन्य युनिट एरक्राफ्ट एर डिफेंस सिस्टम अनि सैन्य अडावने निशान बनाव शे रश्या यूक्रेन पर बैतरफ ती हुमलो करता चे जैने पिनर मूवमेंट कहवा मावे चे यूक्रेन नी निप्रो नदीना मोटा भाग पर कब जो करता है आविस्तार मां यूक्रेन नी 50 टका सेना तैना और चे पिंसर मूव्मेंट में फोर्सेस को दो-तीन हिस्सों में बाट कर अलग-अलग रास्ते से लक्ष की तरब भेजा जाता है और ये सारे सेनाएं लक्ष के पास पहुँच कर एक दूसरे को जोईन करती हैं इससे शुरुवाती दौर पर दुश्मन का ध्यान बटाने में आसानी होती है और जिस जगह पर सबसे ज़्यादा फोर्स की ज़रूरत है वहाँ पर वो सारी फोर्सेस कंसंट्रेट हो जाती है अमेरिका का ये हनुमान कि रूस यूक्रेन में पिंसर मुवमिंट के तहत आक्रमण करेगा यह काभी संभावित लगता है मात्र आटलूद नहीं अमेरिकान गुप्तचर एजंसी ना रिपोर्ट मां यूक्रेन पर रशियानी सेनाना हुमलाना आखा प्लान ने समझाववा मावयो छे अमेरिकानी सेनानों मानवू छे के रशिया यूक्रेन पर हुमलो करवा माटे नव रस्ताओनों उप्योग करेशके छे अमेरिकानी गुप्तचर एजंसी ना रिपोर्ट मुझब रशियानी सेना आ नव रूट्स ती सरहत पार करशे अने पोल्टावा अने खार्किवनी तरफ आगल वच्छे आ शहरोंने घहरता रशियानी सेना यूक्रेन निप्रो नदीनी तरफ जशे अने अहीं थी ते पुर्व अने दक्षिन तरफ क्राइमी आजशे क्राइमी आथी रशियानी सेना आजोव सागरनी तरफ मोर्चो थंभाल शे आ रूट पर रशियाना सेनिकोने एर डिफेंस सपोर्ट आपवा मा आवशे अने यूक्रेन पर एर अटेक करवा मा आवशे आ गुप्त चर रिपोर्ट मा ते पन नौधियो छे के यूक्रेन पर हुमलो करवा माटे रशियानी पासे एक बीजो विकल्प पन छे अब विकल्प मुझब रशियानी सेना ओडो अने मौल्दोवा सुधी जतार रस्ता पर काडा सागर तरफ ती सैन्य कारेवा ही कर शे काडा सागर मा रशियानी सेना पहला ती जिब उसको संभाली चुकी छे रशियाय ब्लैक सीमा पांच युद्ध जहाज सबमरीनों साथे साथे पोता नी नव से ना तैनाद करी छे चुकी रूस ने युकरेन को तीन तरफ से घेर रखा है जाहिर है कि तीनो तरह घेरे रहने के फायदे का उप्योग में लाते हुए वह तीनो दिशाओं से आक्रमण एक साथ करेगा इसकी संभावना काफी जादा है इतना ही नहीं किसी भी दिशा से एक तरह से हमला करने में नुक्सान होता है और दुश्मन उसको भाव सकता है इसलिए कम से कम दो से तीन जगहों से आक्रमण संभावी लगता है चूंकि तीन जगहों पर है और दो से तीन दिशाओं से आक्रमण करना अवसंभावी है इसलिए किसी खुफिया एजेंसी कहना कि नौ जगहों से आक्रमण कर सकता है या हो भी सकता है लेकिन इसमें जगह थोड़ा कम भी हो सकती है या जादा भी हो सकती है युद्ध एक बै दिवस माज समाप्त थाई जशे आ हुमलो एटलो विनाशकारी हशे के यूकरेन नी सेना वेर विखेर थाई जशे भले अमेरिकानी गुप्तचर एजन्सियो रशियाना हुमलाना प्लान ने टीकोड करी चुकी होई पन यूकरेन विवाद कोल्ड वॉर पची अमेरिका ने रशिया वच्चे सवथी मोटू सुरक्षा संकट बनी गयू छे अमेरिकाना अधिकारियोंनों मानवू छे कि यूकरेन पर रशियाना हुमला ने तैना थी थनारी तबाही ने रोकवा माटे हवे गणत्रीना दिवसों नहीं पन कल्ला कोजबा की छे जाहिर है यूकरेन को अपने ही बलबूते पर यह यूद्ध लड़ना पड़ेगा यूकरेन की सामरिक शक्तियां अभी इसलायक नहीं है कि वह रूस से सीधा यूद्ध करके अपनी सुरक्षा को बचा पाए या रूस को परास्थ कर पाए ऐसे सिती में उसकी अपनी सेनाओं के पास साजो सामान की मदद तो नाटों के देशों से मिलता रहेगा लेकिन मुख यूद्ध में उसे खुद सामने आना पड़ेगा संभावना जादा है कि यूक्रेन कई दिशाओं से घिरे होने के कारण कई जगह से रूस के युद्ध का सामना करने में बुरी तरह बढ़ जाएगा और कोई भी ऐसा वजा नहीं है अगर फोसेस का कंपरिजन करें तो यूक्रेन रूस के सामने ज़्यादा दिन तक टिक पाए जो अमेरिका अने तेना नाटों सहयोगियों रश्या सामे लड़वा माटे यूक्रेन मां सेना मोकलवानी कोई योजना न थी पण अमेरिका अने तेना साथियों कोई पगला भरे छे कि रश्या पर कोई प्रतिबंध लगावे छे तो एक नवू युद्ध दुनिया जो छे इटले दुनिया पर महा विनाशक महा युद्धनों खत्रों तोडाई रहो छे तो शुँ खरे खरे युद्धने रोकवू शक्ये छे खरू आविशे वाद करी शूँ इंप्रेक बाद भले अमेरिका नी गुप्तचर एजंसियों रश्या ना प्लान ने डिकोड करी चुकी छे पर दुनिया नी बै महा शक्तियों एक एवा वणांग पर पहुंची छे जाती युद्धने टाडवानी संभावना पूरी थती नजरे पड़ी रही छे अमेरिका न राष्टपती जो बाइडन और रश्या न राष्टपती व्लादी मेर पुतीन वच्चे वात्चीत नो कोई नकर परिनाम नती आवी इटले हावे युद्धने रोकवो अश्चक के जे उलागी रहूँ छे यूक्रेन पर रश्या अमेरिका वच्चे खेंचाई तलवारो पुतिन वाइडन नी वाच्चीत गई निश्पार हवे गमे त्यारे शरू थैशके छे युद्ध महा युद्ध थी थशे महा विनाश दुनिया महा विनाश ना महा युद्धनी अणिये छे आ समय दुनिया नी बै महा शक्तियों एक बिजा पर वार करवानी पूरी तैयारी साथे ओभी छे रश्या अने अमेरिका एक बिजा पर आ युद्ध शरू करवानों आरोफ लगावी रहा छे युक्रेन पर रश्या ना हुमलानी आशंकाने लई माहो लेटलों गरम छे के एक एवु युद्धनी शरूआत थाई तो दुनिया मा तबाही जित तबाही हशे पुरश्या ना राश्ट्रपती पुतिन अने अमेरिका ना राश्ट्रपती जो बाइड़ने युक्रेन ना मुद्धे एक कल्लाक्ती वदू समय फोन पर वाच्चित करी अकॉल दर्म्यान बनने देशना राश्ट्रा ध्यक्षो वच्चे युक्रेन ने लई दरेक मुद्धे वाच्चित थाई पन दुनिया माटे चिंतानी वाद तेशे के भले आ वाच्चित एक कल्लाक्सुधी चाली होई पन वाच्चित मा बनने देशो कोई परिणाम पर न पहुंची चक्या तरीकी का प्रोवोकेशन होता है और फिर दूसर पक्षी की तरफ से इसके विरुद्ध कोई करवाई की जाती है तो ऐसे में जो पूरी स्थिती है युद्ध को जन्म दे सकती है रशियाना राश्ट्रपती पोतिन अने जो बाईडन वच्चे थेली वाच्चीत बाद वाईट हाउसे आ मुद्धे एक प्रेसनोट बहर पाड़ी वाईट हाउस मुझब बाईडन ने रशियाने सपस्ट शब्दों मा चेता उनी आपी छे के जो क्रेमली ने पोताना पाडोशी पर हुमलो करयो तो सयुक्त राज्य अमेरिका अने तेना सहयोग यो निरनायक रूपती जवाब आपशे अनि रशियाने भारे किम्मत चुका विपडशे वाईट हाउस मुझब राश्ट्रपती जो बाईडन ने राश्ट्रपती पुतीन वच्चे यूक्रेन पर हुमला ने लई लाम्बिवाद चित थाई वाईटाउस मुझब राश्ट्रपती जो बाईडन रश्याना राश्ट्रपती पुतिन ने ते समझाववाना अंदाजमा कहुं के यूक्रेन पर हुमलो करीने मोटा स्तर पर मानवीय संकट उभू थाई जशे जो बाइडन ने राष्ट्रपती पुतिन ने ते पन कहयों कि आ संकटने समाप्त करवा माटे पश्चिमना देशों कूटनीतिक रीते उकेल लाबवा प्रतिबद्ध छे पड़ अमेरिका अने तेना सहयोगी देश बिजी स्तितिनों मुकाबलों करवा माटे पणत यार्चे राष्ट्रपती बाइडन ने फरी एकवार राष्ट्रपती पुतिन ने आगरह करयो कि तेओ यूक्रेनी सरहत पासे थी रश्याना सैनिकों ने पाचाब बोलावी ले अमरीका के राश्टपती जो बाइटन ने रश्या के राश्टपती ब्लादेमीर पूतिन से कल जो फोन से वारता की है उसमें उन्होंने अपनी चेताउनी को फिर से दोहराया है, फिर से इसपस्ट किया है कि यदि रश्या युक्रेन पर कोई हमला करता है, तो इसकी बड़ी कीमत रश्या को चुकानी होगी और जाहिर है कि अमेरिका जब ये कह रहा है, तो उसके पीछे उसने तयारिया भी कर रखी है अमरीका और नेटो देशों ने इस तरह की योजना बनाई है, कि यदि रश्या की जो फोर्सेस युक्रेन की सीमा क्रास करती है तो इसे एक अक्रमण माना जाएगा, और जाहिर है कि उसके बाद अमरीका और जो येरिपेन कंट्रीज हैं वो रश्या के उपर severe economic sanctions लगाएंगे और इस sanctions के तहट रश्या को international financial transaction system से काट दिया जा सकता है और वर्तमान समय में जो अमरीका के द्वारा रश्या को जो military equipments प्रवाइड कराया जाते हैं, technologies प्रवाइड कराया जाती हैं ऐसे भी technologies जो की रश्या की consumer sector में इस्तिमाल होती हैं, उन सारी जो technology के उपर अमेरिका बैल लगा सकता है बाइडन साथे वाच्चित पहला रश्याना राश्याना राश्यापती पुती ने फ्रांस ना राश्यापती इमैनुएल मैक्रो साथे वाच्चित करिया थी राश्यापती मैक्रो यूक्रेन विवादनों अंतलावा माटे मौस्को मां राश्यापती पुतीन साथे मुलाकात पन करी चुक्या छे पन राश्ट्रपती पुतिन ते पन कही चुक्या छे कि जो यूक्रेन नाटो गुरूप मा सामिल थयू तो परमाणू युद्ध शरू थाई शके छे राश्ट्रपती पुतिने आ चेतवनी येवा समय आपी छे जरे रश्यानी सेनाए पॉलेंड सरहत पासे परमाणू हतियार लईजवा सक्षम मिग 31 विमानों ने तेना अत करी दिधा छे राश्ट्रपती पुतिने आमेरिका आने तेना सहयोगी देशों ने चेतावनी आपता कहूं के नाटो आने रश्यानी सेन्य ताखात जबर जस्च छे अमें समझिये छे पड़ अमें ते पर समझिये छे के रश्या एक परमाणू सक्ती छे अने केटलाए आदोनी घत्यारोंनों मुकाबलों करी सके छे आमा कोई वीजता नहीं बने अने तमें पोतानी मर्जी भीना पण आव विवाद मां सामिल थेजेशों बयान राश्पति पूतिन के तरफ से दिया गया है वो इस बात का एड्मिशन भी है कि रश्या की सक्ती नेटो की और अमरीका की जो सहयुक्त सक्ती है उसके सामने कमतर है और ऐसे में वो परमाणू युद्ध की एक धमकी दे करके पूरे इस्तिती को एक बैलेंस में रखन चाहते हैं वो परमाणू युद्ध की धमकी दे करके भी अपनी position of strength को दिखाने की कोशिस कर रहे हैं तो यह जाहिर है कि यह जो उदारण दिये जा रहे हैं इस तरह की जो बातें की जा रही हैं यह पूरे विश्व के लिए काफी चिंता वाली हैं और जाहिर है कि परमाण युद्ध की बात करना सर्वविनास की बात करना जाहिर है कि पूरे विश्व के लिए एक चिंता का सबब है युक्रेन ना मुद्धे रशिया अने अमेरिकाना संबंधो बगड़ी रहा छे बनने देशों कोल्ड वार ना समय मा पहुँचता नजरे पड़ी रहा छे अने साथे ज दुनिया पर 30 व्रश्वयुद्धनों खत्रों वत्तों जई रहो छे अतमाम निवेदन बाजी वच्चे रश्याए अमेरिका पर आरोप लगावे उछे के अमेरिकानी वर्जीनिया क्लास नी परमाणू सबमरीन तैनी दर्याई सरहदना घुसी आवे जरे रश्याणा युद्ध जहाजे अमेरिकानी सबमरीन ने दर्याई पाणी नी सपाटी उपर आववा कहिऊं तो सबमरीनी आवगण ना करी त्यारबाद रशिया नी नव से नाय अमेरिकानी सब्मरीन विरुद्ध कारेवाही करी तो अमेरिकानी सब्मरीन रशिया ना दर्याई विस्तार माथी बहार चाली गई अमेरिका पोतानी वर्जीनिया क्लास सब्मरीन नो उप्योग मोटा पाए एंटी सब्मरीन युद्ध अने गुप्त माहिती भीगी करवा माटे करे छे पर्माणू शक्ति थी चालती फास्ट अटेक वर्जीनिया क्लास नी आ सब्मरीन टॉम हॉक क्रूज मिसाइलो थी सज्ज होई छे स्टेल्थ फीचर थी सज्ज होवाना कारणे दुश्मनना रडार आ सब्मरीन नी डिटेक्ट नथी करी शकता उपरांत एंटी सब्मरीन वार फैर माँ पन आ सब्मरीन नो दुनिया मा कोई तोड न थी रश्याना मेडिया मुझव अमेरिकानी आ सब्मरीन नी घुसन खोरी कुरिल टापू उपासे थी थाई जे जापान मा छे रश्यानी नव सेना अत्यारे आविस्तार बा युद्धा अभ्यास करी रही छे बीजा विश्व युद्ध दर्म्यान रश्याय आटापू पर कब जो करियो हतो अमेरिका ने ऐसी किसी भी इंसिडेंट को होने से इंकार किया है अमेरिकाना राष्ट्रपती जो बाइडन ना राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार जैक सूलिवन दुनिया ने पहला चेतावनी आपी चुक्या छे कि अमेरिकाने गुप्त माहिती थी खबर पड़ी चे कि रश्यानू आक्रमन बस गनत्रीना दिवस्तों मा जुश्यर उथवानू छे अमेरिकाने मलेली गुप्त माहिती मुझब आहुमलो बेजिंग मा 20 फेवरुवारी ना रोज पूरा थता विंटर ओलंपिक पहला जुथई शके छे जो अमेरिकानी आ चेताउनी साची पड़ी तो तैनों एकज अर्थ निकले छे अने ते छे दुनिया तबाही ना दारू गोळा परबैठी छे अने एक नानो अम्थो तणको एक मोटा युद्धने आमंत्र नात शके छे जो अमेरिकाने रश्या वच्चे युद्ध थायू तो आ एक महा युद्ध शे जिद दुनिया माटे महा विनाश नुकारण बनी शके छे तो आसाथ है स्पेशल रिपोर्ट अहीं समाप करिश्चो निवद्ध समाचारों विस्तारती जवावाटे आप जोता रहो ब्यूज 18 गुजरावी